Hello students, how's you all? Today we will read First Flight from class 10th and the poem is A Tiger in the Zoo. Okay, and the poem composed by Lizzie Norris. ठीक है, सबसे पहले बेटा पोएम जब हम पढ़ते हैं तो आपके क्वेश्चन सबसे पहले क्या आता है, सेंट्रल आइडिया पूछा जाता है कि पोएम का सेंट्रल आइडिया क्या है। ठीक है, पूछा जाता है ऑथर कौन है, पोएट का नाम पूछा जाता है, तो लीजी नॉरेज याद रखिए। और इसका सेंट्रल आइडिया क्या है, यहाँ पे टाइगर, जैसे केस टाइगर को, यानी जो ज़ू में बंद होते हैं ना, ज़ू में चिड़ियाघर में जो टाइगर होते हैं, उनका कंपेयर किससे किया गया है, नेचुरल हैबिटेट से। ठीक है, नेचुरल हैबिटेट यानी कि जो जंगल में सेल्फ रहते हैं, ठीक है, जिसको प्रॉब्लम नहीं होती है, उनकी बात कही गई है, उनसे कंपेयर किया गया है। ओके स्टूडेंट्स, then यहाँ पे क्या है, this poem contrast a tiger in the zoo with the tiger in the natural habitat. यहाँ पे पोएम जो पोएट हैं उन्होंने बताया है कि एक जो नेचुरल टाइगर होता है, नेचुरल हैबिटेट मीन्स जो प्राकृतिक जगह पे रहता है, यानी जो फॉरेस्ट में एक टाइगर रहता है और जो एक जू में कैद रहता है, यानी चिड़ियाघर में जिसको केज में कैद किया हुआ रहता है, वो उसका बिहेव और उनका बिहेव कैसा होता है ना, तो दोनों का कंट्रास्ट किया गया है इस पोएम में। तो ये आपका सेंट्रल आइडिया है, अगर पूछा जाएगा तो आप सेंट्रल आइडिया ये बता सकते हो कि यहाँ पे केज टाइगर को कंपेयर किया गया है नेचुरल हैबिटेट टाइगर से। ठीक है, और इसके पोएट कौन है, लिजी नॉरेज हैं। और उसके बाद जो इसमें पूछा जाता है कभी-कभी कि अपोजिट वर्ड्स यानी फ्रीडम और कैप्टिविटी आप बता सकते हो ना, कि एक स्वतंत्रता और जो बंधन होता है उसकी बात इसमें कही गई है। The poem moves from the zoo to the jungle and back again to the zoo. और इस पोएम में क्या है, पहले हम जंगल की बात करते हैं, जू से जंगल जाते हैं, उसके बाद फिर अगेन आ जाते हैं जू में, यानी जो स्टेंजा डिवाइड किया गया है उसकी बात कही जा रही है। ठीक है, तो ये पोएम हम पढ़ते हैं और इसमें बताते हैं आगे कि क्या है। Okay, so let's start. He stalks in his, in his vivid strips the few steps of the cage on pads of velvet quiet in his quiet range. और एक चीज़ जान लीजिए कि जैसे ये दिया जाता है पोएम में, वर्ड टू वर्ड तो हम समझ लेते हैं, लेकिन उसके पीछे एक डीप मीनिंग होती है। ठीक है ना, तो इसमें जैसे वर्ड टू वर्ड स्टैक्स की बात होती है तो उसमें क्या है, स्लोवली वो वे में चलना। विविड स्ट्रिप्स मीन्स क्या होता है, आपका ब्राइट कलर की जो स्ट्रिप्स होती है ना, पट्टियाँ होती हैं, बॉडी पे, है ना, टाइगर के, उसकी बात कही जा रही है। और पैड्स ऑफ वेलवेट क्वाइट यानी पैर का जो चिकना भाग होता है, जो उनके पंजे होते हैं, पा जो होता है, उनकी बात कही जा रही है। क्वाइट रेंज मतलब अपनी रेंज में बेचारे रहते हैं, ना गुस्सा कर सकते हैं, ना एंग्री, कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि उनको एक, उनका एक क्राइटेरिया बन जाता है जो केज के अंदर ही रहता है, ठीक है। तो यहाँ बता रहे हैं कि जैसे कुछ फ्यू स्टेप्स बेचारे वो जो टाइगर होते हैं ज़ू में वो लेते हैं, आ, उसी केज के अंदर ही, है ना, उनके जो पैर का जो चिकना भाग है वो बेचारा कहाँ तक घूम रहा है, केवल अपनी रेंज में, यानी केज के अंदर ही है वो, ठीक है ना। उसके बाद क्या कहा जा रहा है इसमें, he should be lurking in shadow, sliding through the long grass near the water hole where plump deer pass. अब यहाँ पे देखिए लर्किंग मीन्स हाइडिंग होता है, ठीक है, एंड स्लाइडिंग मीन्स क्या होता है, मूविंग, मूव करना। तो ये अब फॉरेस्ट की बात कर रहे, कही जा रही है ना, अब ये ज़ू की बात नहीं हो रही, चिड़ियाघर में जो केज है उसकी बात नहीं कही जा रही है, फॉरेस्ट के बारे में पोएट बता रहा है। क्या कह रहे हैं वो कि जब वो अपने फॉरेस्ट में रहते हैं तो कैसे रहते हैं, खुद को हाइड करके छुपा के रखते हैं और अच्छी सी खूब अच्छे से ग्रास में बैठे रहते हैं। मीन्स कि जंगल में तो उन राजा होते हैं वो, और जंगल में बैठ के वो आराम से जो है मूव करते रहते हैं, चिकनी घास पे बैठते हैं, हरी हरी घासों पे बैठ जाते हैं और वाटर के पास कहीं छुपे रहते हैं, जैसे कि कोई डियर यानी हिरन या कोई शिकार उनके पास आए, वहाँ दिखे और वो उस पर क्या करें, उसको स्नैप करें ना, उस पर झपट्टा मार दें, तो वो उसकी हंटिंग करने की हमेशा तलाश में रहते हैं, है ना। तो यही बात कही जा रही कि बेचारे जो है कितने ज़्यादा एकदम फ्री माइंड से रहते हैं, लेकिन वही केज में क्या होता है, उनको बुरी तरीके से क्या होता है, बाँध दिया जाता है, अपना एक लिमिटेशन होता है, बेचारे ना एंग्री हो सकते हैं, ना कुछ कर सकते हैं ना, उनका जो नेचुरल हैबिटेट है, जो एक नेचुरल तरीके से जो रहते हैं वो नहीं रह पाते। तो ये बता रहे हैं। फिर नेक्स्ट क्या है, he should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, his claws, terrorizing in the village. Okay, और क्या करते हैं, स्नार्लिंग मीन्स क्या होता है, टू मेक एंग्री, यानी कि दहाड़ते हैं लोगों को आसपास जब जाते हैं, जंगल के आसपास जो घर होते हैं वहाँ पे क्या होता है, उन लोगों के मन में एक डर होता है। जंगल का किनारा, जंगल्स एज मीन्स क्या होता है, किनारा होता है ना, तो जंगल के किनारे तक वो जाते हैं और दहाड़ते हैं। And baring the white fangs his claws, terrorizing the terrorizing the village. Okay, और बेयरिंग मीन्स होता है दिखावा करना, वाइट फैंग्स यानी फैंग्स मीन्स क्या होते हैं, uh, जो आगे के दांत होते हैं उनके, वो दिखाते हैं, पंजे दिखाते हैं, क्लास मीन्स है ना, और डराते हैं, टेरराइजिंग मीन्स होता है जो लोग गांव के होते हैं।
यानी एक डर बना रहता है उस टाइगर की वजह से। आसपास के गाँव में लोग जो रहते हैं तो ये क्या करते हैं, अपने पॉज दिखाते हैं, पंजे, क्लास, सॉरी क्लास और दांत दिखा के, दहाड़ के, इस तरीके से गाँव के लोगों को डराते हैं। और गाँव के लोगों को क्यों डराते हैं? जब आजकल या कहीं भी जब जंगल को लोग खुद ही काट रहे हैं तो उनको जब जंगल में वो चीज़ें नहीं मिलेंगी तो ज़ाहिर सी बात है वो कि गाँव के जंगल के बाहर निकलेंगे ही, और जहाँ लोग होंगे तो डेफिनेट वो उनको परेशान करेंगे, है ना? क्योंकि उनकी चीज़ों को तो जंगल को कट किया जा रहा है, लोग जो हैं वो जंगल को ही साफ़ कर रहे हैं, तो उनको कहाँ से वो मिलेगी जो उनको फ्रीडम चाहिए होता है। तो ज़ाहिर सी बात है कि वो अपना एंग्री करेंगे, लोगों पे गुस्सा करेंगे। But he is locked in the constant concrete his strength behind bar, stalking the length of his cage, ignoring visitors. अब देखिए फिर से केज की बात हो रही है जू की, कि वो बेचारे जो है सेल में जो है पूरी तरीके से लॉक हैं, उनकी जो स्ट्रेंथ है यानी जो उनकी शक्ति है वो सारी चीज़ें क्या है, एक दबी हुई है एक केज के अंदर, और वो जो केज का लेंथ है उसी के आसपास वो बेचारे जो है टाइगर घूमते रहते हैं, और जो विजिटर्स आते हैं देखते रहते हैं उनको, देख फ़ोटो क्लिक करते हैं या जो भी उनको करते हैं वो उसको इग्नोर करते हैं टाइगर, है ना, वो ध्यान ही नहीं देते हैं और अपने एंगर को जो है दबा के रखते हैं अपने अंदर। He hears the last voice at night, the patrolling cars and stares with the brilliant eyes at the brilliant stars. और स्टेयर्स मीन्स देखना होता है, पेट्रोलिंग कार्स जैसे कि जो चेक करने वाले आते हैं ज़ू के, जिन्होंने पूरा जो ऑनर होते हैं वो लोग, तो वो बार बार क्या होता है आके देखते रहते हैं नाइट तक में कि क्या है, सही है ना सारी चीज़ें, तो वो उससे भी इरिटेट होते हैं। दिन भर तो विजिटर्स आते हैं, वो उनके शोरगुल से ये परेशान होते हैं, इरिटेट होते हैं टाइगर या जो भी जंगल के जानवर होते हैं, उनको केज में जब रख दीजिए तो वो कैसे बेचारे हो जाते हैं ना, नेचुरल हैबिटेट तो उनका ख़त्म, फ्रीडम ख़त्म हो जाता है बिल्कुल पूरी तरीके से। तो वो और रात में जो है पेट्रोलिंग कार्स आके उनको जो है इरिटेट करती है, तो वो बेचारे क्या करते हैं, वो ब्रिलियंट आईज से मतलब अपनी आँखों से बस तारों को देखते रहते हैं, स्टेयर्स करते रहते हैं, यानी हेल्पलेस होते हैं बेचारे, वो अपनी बातों को किसी से कह नहीं सकते हैं। तो वही पोएट जो है इन लोगों को कंपेयर करता है कि जो केस के ज़ू के जो टाइगर होते हैं और जो नेचुरल हैबिटेट यानी जो फॉरेस्ट में टाइगर होते हैं, उन दोनों में कितना फ़र्क होता है, ठीक है। उसके बाद जो है बेटा आपको राइमिंग के बारे में मैंने स्टार्टिंग से ही बताया था, तो राइमिंग आपको अब समझ में आ गई होगी I think. तो देखिए जैसे यहाँ पे राइमिंग क्या है, एस ई टी ई, तो यहाँ क्या होगा, ए बी सी, फिर क्या हो जाएगा यहाँ पे बी हो जाएगा क्योंकि ई ई है, है ना। इस तरीके से आपको राइमिंग समझनी है और फिगर्स ऑफ स्पीच में जल्दी ही इसकी वीडियो आपको बना के सेंड करूँगी। एंड, uh, पोएम आपको कैसी लगी, अगर आप कोई प्रॉब्लम होती है you can discuss with me. Okay, bye bye.